दोस्तों, अगर आप एयरटेल मित्र के रिटेलर हो और दोस्तों आप MNP करते हो तो आपको कितना कमीशन दिया जाएगा, इस वीडियो में आपको फुल जानकारी मिलने वाली है। कौन सी एफआर पर हमें कितना कमीशन मिलेगा एयरटेल में MNP करने पर। किसी भी कंपनी की सिम एयरटेल में अगर आप पोर्ट करते हो तो आपको कितना कमीशन दिया जाता है एयरटेल की तरफ से, तो इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों फुल जानकारी आपको बताने जा रहा हूँ एयरटेल में MNP कैसे करते हैं और MNP करने के बाद में कब कमीशन आता है, कौन सी एफआर पर कितना कमीशन मिलेगा। दोस्तों अगर आप एयरटेल मित्र से MNP कर रहे हो तो आपको जो एफआर डालनी है दो सौ निन्यानवे रुपये की एफआर डालनी है। और दोस्तों दो सौ निन्यानवे की एफआर डालने के बाद तुरंत रिचार्ज नहीं करना है, रिचार्ज को स्किप कर देना है। जब एयरटेल में MNP हो जाएगी तीन दिन के बाद, तभी हमें दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज करना है। दोस्तों जैसे ही हम रिचार्ज करेंगे तुरंत ही हमारा जो पे आउट है, कमीशन है, मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको इसी वीडियो में हम दिखा रहे हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे वाले में डेढ़ जी बी डाटा अट्ठाईस दिन के लिए दिया जाता है MNP करने पर। दोस्तों MNP जब सिम चालू हो जाएगी तीन दिन के बाद सबसे पहले हमें रिचार्ज करना है। रिचार्ज पर क्लिक करने के बाद जो नंबर MNP किया है उसे यहाँ पर एंटर करना है और दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज यहाँ से कर देना है। रिचार्ज करने के बाद में दोस्तों तुरंत ही हमें कमीशन मिल जाता है। जो हमारा कमीशन है, पे आउट है, हमारे वैलेट में आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने रिचार्ज किया, तुरंत ही हमारा कमीशन भी आ चुका है। अब दोस्तों हमें जाना है my account में। आपको यहाँ पर my account मिलेगा, आपको my account से ही अपना कमीशन चेक करना है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने my account पर अब क्लिक कर दिया है। My account से आप अपना कमीशन देख सकते हो MNP करने पर कितना कमीशन मिला है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज किया और दोस्तों दो सौ छियासी रुपये का यहाँ पर हमें कमीशन मिला है। तो दोस्तों यहाँ पर जो लागत आई है MNP करने पर तेरह रुपये की। दोस्तों जितने भी एयरटेल मित्र के रिटेलर हैं उन सभी को यही कमीशन दिया जाता है। और दोस्तों आपको बता दें, सबसे पहले आपको MNP करने के बाद में रिचार्ज को स्किप कर देना है। उसके बाद में जब सिम चालू हो जाए तभी आपको रिचार्ज करना है। रिचार्ज करते ही आपको कमीशन मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कमीशन मिल चुका है। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले आएगी।